पुरानी पेंशन योजना बहाली नई भर्तियां सहित अपनी दस सुत्रिय मांग को लेकर पोस्टल जे सी ए के केंद्री अहवान पर आगामी आठ और नौ जनवरी को राश्ट व्यापी हरताल को सफल बनाने के लिए शुक्रवार को सिविल लाइन इस्तित डाक विवाग में करने के लिए इसको डिफाइन करने के लिए अबारे इसको डिफाइन करने के लिए अबारे से अगवारी को क्या होगा आखला जिंदावार हमारे वरिष्टों ने अठिकार पाने के लिए अबस्ताला देट्री पूस्तार्वार क्ठिन के रेल मंत्री और आज के वित्मिंत्री जो है हमारे अरुजेट्री तीनों लोगों का लिखेत स्टेफ्मेंट आ आ सब्सक्राइब कंड़ियों को माता करी अरुजारी के विए तमाम बातों के लिए हम कमेड़ी वैखा रहे हैं ऑफित्मेंट फार्मूला जो आपका ह उसको भी हम सुधारे When we come on गवाट गौर गवाट रॉबद आप जे को किया होगा नउ जनवरी दिटा फडेजा होगा ! पाउंट करेगा ! काउंट करेगा ! भरत राँन फट मातक्री जे कर थे जिजिंदा वड गवाट फसर बन कर जिंदावट प्रचा में आप जानते हैं, सरकारे किसी का हुआ नहीं करती, मैं सरकारे किसी की सुनती है, सीधा सा फंडा है, जो मा बच्चे को जमती है, कितना पीड़ा साती है, जब तक वो बच्चा रोता नहीं, स्वाभाविक ढंग से अपना अस्तनपाल नहीं करेंगे जब तक हम मजबूती से लड़ेंगे नहीं, सब तक हमारी जाज बांगों को भी ये नाजाज समझा करेंगे जनारदन सिंह, केंद्री सरकार के नेत्रितों के आवान पर आठ और नौ जन्वरी को पूरे राष्ट ब्यापी हड़ताल होने जा रहा है उसके समर्थन में हम लोग आज एक त्रित हुए हैं और पूरे गोरफ प्रमंडल के सारे कर्मचारी कठा हैं और सरकार की जो नितियां हैं कर्मचारी बिरोध ही नई पेंशन नीत को समाब करें और पूरानी पेंशन नीत को लागू करें रिलेक्सर्शन एपॉइंट्मेंट जो 5% का फिक्स कर रखा है उसको पूरी तरह से हाटा लिया जाए नई भरतियां किया जाए तमाम जो हमारे दस सतरी मांगे हैं उसको सरकार पूरा करें नहीं तो इसे के समर्थ में जो सरकार की नीति है उसके बिरोध में आठ और जन्वरी को पूरी तरह से डाग विवाग बंद रहेगा माय पति मिस्रा चेत्री मंतरी गोड़कूर अठ नव तारिक को जो हरताल हो रही है वारत सरकार के खिलाब जिसमें तमाम मांगे रखी गई है उसमें ग्रामी डाग सेवकों के लिए मिमिती करना की मांग भी रखी गई है इसलिए पूरे गोड़पूर के मंडल के ग्रामी सेवत आठ और नोतों के पूर्ट हरताल में सामिल लहेंगे और पूरी तरह इंको समर्थन इनके हरताल को समर्थन हमाना भी रहेगा